अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Asfaz Home Cooking में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ moong daal ki bariyon ka salan की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होता है। बहुत से लोग इसको मूंग दाल की मंगोचियाँ भी कहते हैं, इसको मंगोड़े भी कहा जाता है। तो बहुत मज़ेदार बनता है ये सालन। और आप इस मूंग दाल की बड़ियों को आलू के साथ भी बना सकते हैं, यानी मूंग दाल की bari aloo Ka salan भी इसको कहा जाता है। बहुत टेस्टी बनता है, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। एक इंस्टेंट रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो चले इसे बनाना शुरू करते हैं। ये मेरे पास एक कप मूंग की दाल है जिसको मैंने अभी तक वॉश नहीं किया है। इसको वॉश करने के बाद मैं इसको भिगो दूँगी। वॉश कर लिया मैंने इसको, पानी डालकर मैंने इसको भिगोने के लिए रख दिया। तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको भिगोएंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अभी दाल को भीगते हुए आधे घंटा हो चुके हैं और देख लें आप काफ़ी अच्छी ये सॉफ्ट हो चुकी है और काफ़ी ज़्यादा फूल भी चुकी है। तो अब मैं इसका पानी ड्रेन कर लूँगी। पानी ड्रेन करने के बाद इसको मैं अब ग्राइंड कर लूँगी। इसको फ़ाइन ग्राइंड करना ज़रूरी नहीं है, थोड़ा सा इसको दरदरा ग्राइंड करेंगे, इसको ज़्यादा फ़ाइन ग्राइंड नहीं करेंगे और कम पानी डालकर इसको ग्राइंड करेंगे। अगर आपका ग्राइंडर जग इस बात की इजाज़त देता है कि कम पानी डालकर इसको ग्राइंड किया जा सके तो बिल्कुल कम पानी डालिएगा, ज़्यादा पानी बिल्कुल मत डालिएगा। ये पतली दाल हो जाती है, फिर उसके बाद सही से ये फ्राई नहीं होती, सही से इसके मूंग दाल की बड़ियाँ बनती नहीं हैं। तो बस इसको हम थोड़ा सा पानी डालकर हम ग्राइंड कर लेंगे। और अभी मैंने इस दाल को ग्राइंड कर लिया है। एक बॉल में इसको हम खाली कर देंगे और आप देख लें कितना ये फ़ाइन ग्राइंड मैंने नहीं किया है और बिल्कुल बारीक भी नहीं है, पतला भी नहीं है ये बिल्कुल। मैं आपको दिखा भी देती हूँ किस हद तक मैंने इसको ग्राइंड किया है। ये देख लें, इसमें थोड़े थोड़े से मूंग की दाल के दाने भी नज़र आ रहे हैं और ये दरदरा मैंने इसको ग्राइंड किया है। बस इस तरह से इसको ग्राइंड करेंगे, क्योंकि अब बाज़ार से भी अगर आप रेडीमेड लेते हैं मूंग दाल की बड़ियाँ, बाज़ार से भी मिलती हैं, स्टोर्स पर भी इजीली अवेलेबल हैं मूंग दाल की बड़ियाँ, तो वो भी आपने देखा होगा कि वो भी इस तरह से दरदरी होती हैं और उसमें मूंग दाल के दाने नज़र आ रहे होते हैं। अभी मैंने इसमें नमक डाल दिया है, इसमें हाफ़ टी स्पून के बराबर, और कुटी हुई मिर्ची डालेंगे इसमें एक टीस्पून, ज़ीरा डालेंगे, ज़ीरा पाउडर डाल देंगे इसमें एक टीस्पून, और गरम मसाला पाउडर डाल देंगे इसमें एक टीस्पून। इसमें आप मीठा सोडा डाल देंगे, यानी बेकिंग सोडा डालेंगे क्वार्टर टी स्पून के बराबर। इन सबको डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद मैंने इसको आधे घंटे के लिए रख दिया था। आप 10 से 15 मिनट के भी, के लिए भी रख सकते हैं, लाजमी रखिएगा, क्योंकि इस तरह ये होता है कि सोडा एक्टिवेट हो जाता है और मूंग दाल की बड़ियाँ अच्छी और सॉफ्ट बनकर तैयार होती हैं। तो बस इस तरह से मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके रख दूँगी। काउंटर पर ही मैंने इसको रख दिया था।
मैंने आधे घंटे के लिए रखा था, आप 10 से 15 मिनट के लिए भी रख सकते हैं। अब इसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया है एक कढ़ाई में और उसमें हम मूंग दाल की बड़ियाँ बनाकर इस तरह से डाल देंगे और हाथ पर लेकर छोटे छोटे से हम इसमें पकौड़े बनाकर डालेंगे, ज़्यादा हम इसको बड़े मंगोड़े बनाकर नहीं डालेंगे। बस इस तरह से हम इसको हाथ से डालते रहेंगे। आप चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हमने मीडियम से लो फ्लेम पर कुक करना है, हाई या मीडियम फ्लेम पर कुक नहीं करेंगे क्योंकि ये कच्चे मंगोड़े हैं, कच्ची दाल के मंगोड़े मैं बना रही हूँ और इसको हमने अच्छा सा अंदर तक फ्राई करना है, इसलिए हम इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि ये अंदर तक फ्राई हो जाए। अगर आप बाज़ार से मंगोड़े लेकर अब इसका सालन बनाना चाह रहे हैं तो आप उसको पहले अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्योंकि वो जो बाज़ार वाली मंगोड़ियाँ मिलती हैं या mangochian मिलती हैं वो धूप में ड्राई हुई हुई होती हैं, तो उसको ज़ाहिर सी बात है उसमें थोड़ी सी मिट्टी वगैरह भी होती है, तो उसको अच्छे से वॉश करने के बाद हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करके फ़ौरन से निकाल लीजिएगा, क्योंकि जो बाज़ार वाली मंगोड़ियाँ होती हैं वो बहुत जल्दी खुल जाती हैं और सालन में डालने के बाद भी खुल जाती हैं। तो आप, आपको मैं मशवरा ये दूँगी कि आप इस तरह से इंस्टेंट फ़ौरन ही आप अपने घर से, घर में बनाकर ये mangoron Ka salan अच्छा अच्छा सा बना सकते हैं और साफ़ सुथरे तरीके से ये बनता है और बहुत मज़ेदार बनकर ये सालन तैयार होता है। तो अभी आप ये देख लें कि काफ़ी अच्छा ये मंगोड़े फ्राई हो चुके हैं। इसको बस मैं दो से तीन दफ़ा इसको टर्न करूँगी इस तरह से। बस चार से पाँच मिनट में टोटल ये कुक हो गई थी, अच्छे से फ्राई हो गई थी। इनको बस इस तरह से हम टर्न करते रहेंगे, उसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। बस इस तरह से कलर आ जाएगा तो हम निकाल लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि ये अंदर तक फ्राई हो जाए। बस इस तरह से हम सारी बड़ियों को यहाँ से निकाल लेंगे और सेकंड बैच भी मैंने इसमें ऐड कर दिया था। बस इस तरह से हम छोटे साइज़ के मंगोड़े इसमें बनाकर डालेंगे। और एक बड़ी मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ, ये अंदर तक बिल्कुल पक चुकी थी, अच्छी तरह से फ्राई हुई थी। ये देख लें, ये इस तरह से रूखी भी बहुत अच्छी लग रही थी, बहुत मज़ेदार बने थे ये mangochian. बस इस बैच को भी यहाँ से निकाल लेंगे और कढ़ाई में से ऑयल थोड़ा सा कम कर देंगे। कम करने के बाद इसमें से मैंने हाफ़ टी स्पून के बराबर मेथी दाना शामिल किया था। मेथी दाने को भी एक से दो मिनट के लिए हम इस ऑयल में कड़कड़ा लेंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर इसमें आ जाए। मिक्स करने के बाद इसमें हम प्याज डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट बनाकर डालेंगे, फ़ाइन ग्राइंड करके डालेंगे। प्याज को हम मिक्स कर लेंगे इसके साथ। इसके बाद इसमें अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे एक टेबल स्पून और लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून के बराबर। इन दोनों को डालकर हमने प्याज के साथ अच्छी तरह से कुक करना है। प्याज का पानी भी ड्राई कर लेंगे। प्याज और अदरक लहसुन को हम अच्छे से कुक कर लेंगे। और अभी आप देख लें प्याज का पानी ड्राई हो चुका है, प्याज अच्छे से कुक हो चुके हैं। चम्मच में लेने से इस तरह से बबल्स बन रहे हैं, तो ये इसके पक जाने की निशानी है। बस इसमें आप कुछ मसाले शामिल कर दूँगी। नमक शामिल करेंगे एक टीस्पून के बराबर।
लाल मिर्ची का पाउडर शामिल करेंगे इसमें टू टीस्पून। गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे इसमें एक टीस्पून। धनिया पाउडर शामिल करेंगे इसमें एक टीस्पून। इनको डालकर हम मिक्स कर लेंगे। और हल्दी शामिल कर देंगे इसमें क्वार्टर टी स्पून के बराबर। मिक्स कर देंगे इसको। एक से दो मिनट तक हम इन मसालों के साथ इसको अच्छे से भून भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम दो मीडियम साइज़ के टमाटरों का पेस्ट बनाकर शामिल करेंगे। इसको भी हम मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। मिक्स करने के बाद इसमें दही भी शामिल कर देंगे। स्लो करके दही शामिल करेंगे। फ्लेम को स्लो करना है, उसके बाद दही शामिल करेंगे, वरना ये दही फट जाता है। तो बस इसको एक पाव के बराबर मैंने इसमें दही शामिल कर दी है। इसको हम मिक्स कर देंगे। इसको अब, अब टमाटर और दही का पानी अब हमने ड्राई करना है। इसको अच्छी तरह से हमने इसकी भुनाई करनी है। और अभी आप देख लें काफ़ी अच्छा भुन चुका है। इसमें टमाटर और दही का पानी ड्राई हो चुका है। तो अब इसके बाद हम इसमें बड़ियाँ शामिल कर देंगे जो हमने फ्राई करके रख ली थी। ये इसमें ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद मैंने एक कप के बराबर पानी शामिल कर दिया था। मुझे जितनी ग्रेवी रिक्वायर्ड थी मैंने उस हिसाब से पानी शामिल किया है। मिक्स कर देंगे और पानी को हम बॉईल कर लेंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट लगे थे पानी में बॉयल आने के आने के लिए। पानी में इस वक्त जोश आ चुका है तो इसमें अब हम हरा धनिया शामिल कर देंगे। हरा धनिया शामिल करने के बाद बस इसको हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मैंने इसको कवर करके रख दिया था तीन से चार मिनट के लिए ताकि हरे धनिया का फ्लेवर सालन में अच्छे से आ जाए। बस कवर करके रख देंगे, उसके बाद डिश आउट करेंगे। और ये देख लें माशाल्लाह कितना अच्छा है बड़ियों का सालन बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल खिली खिली बड़ियाँ बनी हैं, बिल्कुल टूटी नहीं है सालन के अंदर। इनको आप आलूओं के साथ भी बना सकते हैं, बहुत मज़ेदार लगता है सालन। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा और कमेंट से बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ दोबारा आऊँगी। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।